आदरणीय प्रधानाचार्य महोदय, सम्मानित अतिथिगण, शिक्षकगण व मेरे सभी प्रिय सहपाठियों, आज हम सभी चौहत्तरवें संविधान दिवस के अवसर पर एकत्रित हुए हैं। आज पूरा देश संविधान दिवस मना रहा है। आप सभी जानते हैं कि आज़ादी के बाद देश का संचालन करने के लिए एक व्यवस्था की जरूरत थी, जिसमें कानूनी व्यवस्था, शासन व्यवस्था के नियम हो और हर नागरिक को सम्मान मिल सके, वह मौल्य जो हमारे मूल्य हैं उनको सम्मान मिल सके। दुनिया के 60 देशों के संविधान को पढ़ने के बाद हमारे देश का जो संविधान है वो तैयार हुआ। संविधान सभा में 389 सदस्य थे, जिसमें 12 महिलाएं शामिल थी और 26 नवंबर 1949 को संविधान सभा ने वर्तमान संविधान को विधिवत रूप से अपनाया। वहीं 26 नवंबर 1950 को संविधान पूर्ण रूप से हमारे देश में लागू हो गया। वे इतिहास नहीं बना सकते जो इतिहास भूल जाते हैं। शहीदों के लहू के स्याही से ये संविधान बना है। हर दिन संभाल कर रखो, मेरा देश महान बना है। भारतीय समाज के निर्माता व समाज के सुधारक बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी का जन्म 14 अप्रैल 1891 में हुआ। बाबा साहेब न केवल देश से अछूत मिटाने में अहम भूमिका जो है इन्होंने निभाई है, बल्कि अपना पूरा जीवन गरीबों को इन्होंने समर्पित कर दिया। गरीबों को उनका हक दिलाने व समाज में जो प्रताड़ित हुए हैं लोग, उनके प्रति आवाज़ उठाने में बाबा साहेब का अहम योगदान रहा है। बाबा साहब अपने माता-पिता की चौदहवीं व आखिरी संतान थे। संविधान केवल एक वकीलों का दस्तावेज नहीं है, बल्कि यह जीवन का एक माध्यम है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की ये लाइनें संविधान को पूरी तरीके से परिभाषित करती हैं और दर्शाती हैं कि बिना संविधान के आजाद भारत में जीवन की कल्पना करना भी असंभव है। जब जब देश घने अंधेरों से गुजरा है, संविधान ने मंजिल की रोशनी दिखाई है। सदियों से गुलामी की बेड़ियों से निकलने के बाद टूटे देश को संविधान ने एक स्तंभ दिया है। वहीं इसमें जो दिए गए मौलिक अधिकार हैं वो हमारी ढाल बनकर हमें हमारा हक दिलाते हैं। साथ ही इसमें दिए गए मौलिक कर्तव्य जो हैं वो हमें हमारे कर्तव्यों की याद दिलाते हैं।
अंत में मैं अपनी वाणी को यही विराम देना चाहूंगी तथा बाबा साहेब की इन लाइनों को मर्म करते हुए आज की अपनी इस बात को आप लोगों के बीच रखना चाहूंगी। बाबा साहेब कहते थे कि राजनीति में हिस्सा ना लेने का सबसे बड़ा दंड ये है कि एक अयोग्य व्यक्ति आप पर शासन करने लगता है। इसलिए अपने देश के संविधान को समझे, देश की राजनीति को समझे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।